वक्त की जालिम हुकुमत शरीयत के कानून को बदल रही है और हमारे नोजवान टिक टॉक पर मुझरा कर रहे हैं जिस मजब में औरत के आवास तक का परदा है उस मजब की लर्कियां टिक टॉक पर नाच रही हैं हकीकत में कोई फरक नहीं है दोनों में वो कोठे पर नाच टी है तुम ठिक टॉक पर नाच रही हो उसे दस बीस गेर मर्द देखकर मज़ा लेते हैं और तुम्हें मुबाइल पर हजार गेर मर्द देखकर मज़ा ले रहे हैं उसे नाचने पर पेजे मिलते हैं तुम्हें नाचने पर लाइक्स मिल रहे हैं बस ये ही फरक है और एक बात याद रखना एक नोजवान बेटी ने अपने अबा से पुशा अबा जान मैं बदन के कितने हिसे का परदा करूँ और कितना हिसा खुला छोड़ दू तो अबा ने जवाब दिया बेटी बदन के जितने हिसे पर जहनम की आग बरदाश कर सकती हो तो उतना हिसा खुला छोड़ दो वा जी वा और या हालत देखो दोस्तों टिक टॉक ये कयामत की निशानी में से एक निशानी है क्यूंके अला के नभी ने फरमाया है गर गर में नाच गाना होगा अफसोस आज वो ही हो रहा है बेटियां बेटे माँ बाप बाई बेन सब लगे हैं इस कयामत की निशानी को बड़ावा देने अगर अपनी बेन बेटी को टिक टोक पर मुझरा करते देखकर तुमारा दिल खुश होता है तो आप नमाजे जनाजा पर लो क्यूंके तुमारी गेरत मर चुकी है और दूसरी बात याद रखना मिट जाती है उस कौम की एहमियत जिसमें बेहयाई आम हो चुकी हो और जब निका डीजे पर पढ़ाए जाएंगे तो नसलें टिक टोक पर मुझरा करते हुए ही पैदा होंगी ना अपसोस तो तब होता है मुझे कि टिक टोक पर ज्यादा फेमस भी मुसलिम ही है ना अपसोसे उन्हें अपने काम पर ना शर्मेंदिगी है गुजर रही है गुनाओं में ये कैसी जिन्दगी है दोस्तों मेरी आप सबसे रुक्वेस्ट है कि अपनी ओरतों को दीनदार बनाओ और दीन की मेनत में लगाओ वरना जिस दिन तुमारा जनादा उठेगा उस दिन तुमारे गर से तुमारे दीन का भी जनादा उठेगा और अगर तुमने अपनी ओरतों को दीनदार बनाया तो तुमारा दीन नसलों तक जिन्दा रहेगा दोस्तों अगर आपके अंदर थोरी सी भी गेरत जिन्दा है तो इस वीडियो को इतना शेर कर दो क्या पता आपके एक शेर करने पर इस दुनिया में बदलावा जाए